अगले टॉपिक पर आते हैं, वो है IMPS, instant money immediate payment service. IMPS immediate payment service, immediate payment service, immediate payment service, immediate payment service, IMPS. ये IMPS क्या होता है सर? IMPS सुनना क्या है? ये IMPS सर्विस किसने निकाली है? एनपीसीआई ने। ये एनपीसीआई क्या है? National payment corporation of India. National payment corporation of India ने सर्विस निकाली है। और यहां पर भी जो फंड है वो रियल टाइम में ट्रांसफर होता है। रियल टाइम मतलब तुरंत पैसा ट्रांसफर हो जाता है। इंटर बैंक ट्रांजैक्शन होते हैं, इंटर बैंक ट्रांजैक्शन होता है बेटा। और ज्यादातर ये लोग मोबाइल बैंकिंग पर यूज करते हैं। मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग से जो हम लोग ट्रांसफर खुद करते हैं वो IMPS होता है। बैंक में जाके आरटीजीएस एनईएफटी होता है। IMPS आप घर पे बैठे कर सकते हो, मोबाइल बैंकिंग से, एनईएफटी, सॉरी मोबाइल बैंकिंग से, नेट बैंकिंग से IMPS कर सकते हैं। ठीक है ना, बात समझ में? फीस जमा करना, तुम्हें मुझे फीस ट्रांसफर करना, जो भी करना, वो सब IMPS के थ्रू होता है। फास्ट मनी ट्रांसफर होता है, ये बहुत फास्ट है, फास्ट मनी ट्रांसफर। और ये इनएक्सपेंसिव है, इनएक्सपेंसिव, बहुत कम पैसा खर्च होता है, इनएक्सपेंसिव है। बात समझ में आ गई? क्लियर है? कब तक कर सकते हैं? यहां पर कोई छुट्टी नहीं, 24 into seven into three sixty five days, कभी भी, दिन में रात में, कभी भी, पूरे 365 दिन कर सकते हैं, कोई छुट्टी नहीं है इसके लिए। बात समझ में आ रही बात? इसलिए सबसे ज्यादा और सबसे कन्वीनियंट सोर्स है जिससे लोग पैसा ट्रांसफर करते हैं आज की डेट में। I guess IMPS तुम्हें समझ में आ गया होगा। किसी बच्चे को IMPS में दिक्कत है तो बताओ। क्लियर है? सबको समझ में आया? चलो भाई, अरे कहीं नहीं जाना है भाई। चलो IMPS भी समझ में आ गया है बच्चों को। IMPS हमारा पूरा सिलेबस में है, कोई ऐसी बात बकवास तो करिए नहीं। अब बात करने जा रहे हैं डिमांड ड्राफ्ट के बारे में। डिमांड ड्राफ्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं, या ई सॉरी E बैंकिंग के बारे में पहले बात कर लेते हैं। ये E बैंकिंग क्या होती है? अब यहां से तुम्हारे ऊपर बर्डन कम हो जाएगा। E बैंकिंग की बात कर ली क्या? E बैंकिंग का मतलब क्या? हम कंप्यूटर सिस्टम के अंदर बैठ के पूरी बैंकिंग का माहौल संभाल लें, उसे बोलते हैं E बैंकिंग। ठीक है ना भैया?
पीसी के ऊपर, ब्राउजर के ऊपर जो चीजें करते हैं वो E BANKING है। अब यहां से बच्चों को बहुत सारी चीजें इजी लगने लगेंगी क्योंकि सब कुछ सुना सुना होगा। तो भैया क्या है इसका E BANKING के अंदर हमारे सिलेबस में क्या क्या है ये भी बता दे रहा हूं। Meaning, features, advantages and disadvantages सब है। E BANKING के, E BANKING के अंदर क्या है? मीनिंग है सिलेबस में, फीचर्स है सिलेबस में, एडवांटेजेस हैं और डिसएडवांटेज है। इतना पूरा टॉपिक है E BANKING के अंदर, तो काफी बड़ा हिस्सा है जो आपके सिलेबस में आ रहा है। तो E BANKING का सबसे पहले देखो फीचर देख लेते हैं हम लोग क्या है। बहुत आसान सा टॉपिक है ये, बच्चे जल्दी जल्दी कर भी लेंगे। फीचर्स क्या है? No face to face contact, no face to face contact. Bank जाने की जरूरत नहीं है। वो जो गंदे अंकल बैठे रहते हैं बैंक के अंदर, जो हमेशा ये बोलते हैं ना लंच चल रहा है, लंच चल रहा है, लंच चल रहा है, ठीक है ना, तो वहां पर जाने की जरूरत नहीं है भैया। नो फेस, वो बोलते सर्वर नहीं है, सर्वर नहीं, काम नहीं होता, मशीनें खराब है, जिंदगी खराब है, उनको देखने की जरूरत नहीं है। Computer oblique and internet is needed, internet is needed. बकवास टॉपिक है। फिर क्या बोला है आपको? E BANKING की सुविधा लेनी पड़ेगी बैंकिंग से। E BANKING का आईडी पासवर्ड जनरेट कराना पड़ता है और दोनों को टेक्नोलॉजी आनी चाहिए, नॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी। ऐसा नहीं कि अगला अनाड़ी है, बिल्कुल नॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी। तो ये हमारे सिलेबस में फीचर्स थे। अब आगे देखते हैं इसका एडवांटेज क्या होता है और इसका डिसएडवांटेज क्या है। बड़ा आसान है भैया ये टॉपिक। एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है, ठीक है ना भाई। एडवांटेज और डिसएडवांटेज तुरंत देख लेते हैं भाई। एडवांटेज क्या है जरा देख लो। एडवांटेज क्या है? 24/7 फैसिलिटी है, 365 डेज अवेलेबल है, कहीं से भी करो, कहीं से भी ये आप ट्रांजैक्शन कर सकते हो, रेसिडेंस से कर सकते हो, ऑफिस से कर सकते हो, कहीं से भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, बैंक जाने की कोई भी जरूरत नहीं है। क्लियर है? समझ में आ गया यहां तक? चलो भैया, आपको बैंक जाने की कोई भी जरूरत नहीं है। यहां पर आपको एक sense of financial discipline generate होता है, sense of financial discipline generate होता है। तो यहां तक बात समझ में आ गई कि भैया बैंक जाने की कोई जरूरत नहीं है, घर से बैठकर आप सारा चीजें कर सकते हैं, काफी आसान तरीका है ये करने का। फिर बात करते हैं हम लोग डिसएडवांटेज क्या है। डिसएडवांटेज सबसे बड़ा क्या है भाई? सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है ट्रेनिंग चाहिए दोनों को। जिनको चलाना नहीं आता इंटरनेट उनके लिए बड़ी दिक्कत है, ठीक है। थ्रेट्स होते हैं, वायरस आ गया, कुछ हैकर्स आ गए, ये सारे थ्रेट्स होते हैं, ये डिसएडवांटेज है। बात समझ में आ गई सभी को? बात समझ में आ गई सभी को? क्लियर?
सबको क्लियर है यहाँ तक? जल्दी से जरा एक बार थम्स अप कर दो। E banking is same as IMPS. आजकल E BANKING के अंदर आता है IMPS. E BANKING यूज करके आप IMPS की सर्विसेज ले सकते हो। बात समझ में आ रही है? E BANKING आप जब लॉगिन आईडी पासवर्ड वगैरह मिल जाएगा तब IMPS की सुविधा आप ले सकते हो। बस ये बात समझना है। चलो भैया, यहां तक बात समझ में आ गई आपको, बहुत बढ़िया बात है। ठीक भाई, E banking meaning, features, advantage और डिसएडवांटेज थे, ये हमने पढ़ लिया है। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, बहुत छोटा टॉपिक बाकी है मेरे भाई। ये BANK DRAFT क्या होता है, ये BANK DRAFT सुन लो, ये BANK DRAFT क्या होता है, डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है, सुन लो भाई। BANK DRAFT क्या होता है और ये डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है, एक ही बात है। आपने कई बार अपनी स्कूल की फीस जमा कराई होगी इससे, पक्की बात है। आप क्या करते हो, बैंक में जाते हो, सबसे पहली चीज क्या है, आपका बैंक में अकाउंट होना चाहिए, और दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है, अकाउंट में पैसा होना चाहिए। अकाउंट होना चाहिए, अकाउंट में पैसा होना चाहिए, और जिसको पे करना है उसके नाम पर आपने ड्राफ्ट बनवा दिया। इसका मतलब क्या है, ये जो इंस्ट्रूमेंट होता है ये फिक्स और फाइनल होता है, और ये बाइंडिंग होता है, और इसके बाद आप वापस नहीं ले सकते। जिसका नाम लिखा है, let's say अगर यहां लिखा है ओबीजी लिमिटेड कंपनी, तो पैसा ओबीजी लिमिटेड कंपनी के पास ही जाएगा, चाहे ये ड्राफ्ट रास्ते में ही गिर जाए, ठीक है ना। तो जो बंदा पे कर रहा है उसके बैंक में अकाउंट होना चाहिए, जिस बंदे को पे करना है उसके नाम पर उसका बैंक का डिटेल लिखना होनी चाहिए, तभी आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हो। बात समझ में आई? सबसे इजी तरीका होता है, easily, easily and safely you can transfer funds, easily and safely. अब इस पे बैंक चार्जेस लेवी करता है, चार्जेस होते हैं, कुछ बैंक चार्ज करता है इसके ऊपर। नो डेंजर ऑफ डिसऑनर, जैसे चेक, जैसे चेक बाउंस कर सकता है, ये बाउंस नहीं करता। No danger of dishonour. Generally school की फीस इसी मेथड से जमा होती आ रही थी अभी तक। बात समझ में आई? सबको समझ में आया यहां तक? कोई डाउट जल्दी से बता दो, कोई डाउट किसी बच्चे को? Put a thumbs up. सोना नहीं है, सब लोग जाग जाओ।